आपके कमाई करने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं अगर कमाई करने का तरीका बहुत ही ज्यादा अनोखा हो, और आप भी उस अनोखे तरीके से पार्ट टाइम कमाई करना ही चाहेंगे, खास तौर पे तब अगर आपकी जेब से एक पैसे की भी इन्वेस्टमेंट ना होती हो। दोस्तों, आज की डेट में कोरोना बीमारी के कारण सारी दुनिया में छोटी बड़ी कंपनीज को अपनी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को बेचने में बहुत ज्यादा मुश्किल हो रही है। कंपनियों की टर्नओवर कम हो चुकी है, काफी कंपनियां लॉस में जा रही हैं। इन सभी छोटी बड़ी कंपनीज को अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के लिए कस्टमर्स मिल ही नहीं रहे हैं। आप, जी हां, आप इन परेशान कंपनियों को एक सॉल्यूशन या समाधान देकर अपने लिए बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं। आज की डेट में 150 से ज्यादा भारत के ही लोग इसी काम को कर कर बहुत अच्छी कमाई कर रहे हैं, अपने घर बैठकर apne mobile phone से ही, और US Dollars में कमाई कर रहे हैं। मैं लाइव आपकी आंखों के सामने ये प्रूफ दिखाऊंगा आपके स्क्रीन पर, ताकि आप भी मोटिवेट हों और इसी अनोखे तरीके से कमाई करने की कोशिश करें। अगर आप सिर्फ 10वीं पास भी हैं और आपने आज से पहले ये काम कभी नहीं किया है तो भी आप ये काम बहुत आराम से कर कर बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं। फिर आप चाहे स्टूडेंट हैं, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं या हाउसवाइफ हैं, आप इस अनोखे तरीके से US Dollars में कमाई कर सकते हैं। आपके mobile phone से ही सारा काम हो जाता है, आपको लैपटॉप की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है। काम क्या करना है, कैसे करना है, ये सारी डिटेल्स मैं आपको इसी video में दूंगा। और सबसे बड़ी बात, आपकी जेब से एक पैसे की भी इन्वेस्टमेंट मैं नहीं होने दूंगा। video पूरा देखिएगा अंत तक। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है Sanjiv Kumar Jindal. मैं पिछले 26 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और इतने सालों के एक्सपीरियंस के दम से ही मैं आपके लिए फुल टाइम जॉब और part time job से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। दोस्तों, अगर दुनिया की कोई भी कंपनी अपने प्रोडक्ट्स या सर्विसेज बेचना चाहे तो वो विज्ञापन देती है, एडवर्टीजमेंट देती है, इश्तिहार देती है। कहां? टीवी पे, न्यूज़पेपर्स में, मैगजीन्स में या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। पर यह तरीका बहुत ज्यादा महंगा होता है और इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि कंपनी द्वारा बनाया गया विज्ञापन या इश्तिहार उसके टारगेट ऑडियंस तक पहुंचे। हो सकता है ना पहुंच पाए। जो भी लोग उस कंपनी के प्रोडक्ट्स या सर्विसेज को शायद खरीद सकते होंगे, हो सकता है वो उस कंपनी का वो पर्टिकुलर विज्ञापन देखे ही नहीं। पर उस कंपनी का उन विज्ञापनों या एडवर्टीजमेंट्स को बनाकर डालने में लाखों रुपए का खर्चा हो जाता है। तो आज के कोरोना बीमारी के समय में ज्यादातर कंपनियां अपने खर्चे कम कर रही हैं। उन्होंने अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को बेचने का एक नया तरीका ढूंढ निकाला है। यह तरीका ज्यादा इफेक्टिव है और बहुत ज्यादा सस्ता भी पड़ता है उन कंपनियों को। ये सारी कंपनियां अपनी बिजनेस की कैटेगरी के हिसाब से कस्टमर्स का डेटाबेस निकलवा लेती हैं। मार्केट में ये सारा डेटाबेस मिलता है, बिकता है। इस डेटाबेस में कस्टमर्स की पूरी लिस्ट होती है, उनका नाम होता है, उनके मोबाइल नंबर, उनका ईमेल आईडी, उनका एड्रेस, उनका व्हाट्सएप नंबर, सब डिटेल्स होती हैं। ये सभी कंपनियां डेटाबेस में लिखे हुए कस्टमर्स के कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर, जैसे कि ईमेल आईडी, व्हाट्सएप या डायरेक्ट कॉल कर कर अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को आसानी से बेच लेते हैं। इस तरह से दुनिया की छोटी बड़ी कंपनियां अपना विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट देने का खर्चा बचा लेती हैं और डायरेक्ट कस्टमर तक पहुंचकर उन्हें अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को बहुत आसानी से बेच लेती हैं। और ये डेटाबेस उनके पास रहता है, ये उनकी प्रॉपर्टी होती है क्योंकि उन्होंने मार्केट से खरीदा होता है। कुछ समय के बाद ये उन कस्टमर्स को थोड़े-थोड़े दिनों के बाद दोबारा दोबारा कांटेक्ट करते हैं और हो सकता है कि पहली बार नहीं तो दूसरी बार नहीं तो तीसरी बार वो कस्टमर उनके प्रोडक्ट्स या सर्विसेज खरीद ले। तो दुनिया की ये छोटी बड़ी कंपनियां इस तरह के कस्टमर्स के डेटाबेस को खरीदने के लिए मुंह मांगी कीमत देने के लिए तैयार रहती हैं। मैं आज के video में दोस्तों आपको ये सिखाने जा रहा हूं कि कैसे अपने घर बैठकर अपने खाली समय में भारत में ही आप अपने नए पुराने mobile phone से कस्टमर्स या क्लाइंट्स का डेटाबेस निकाल सकते हैं और किसी भी कैटेगरी के कस्टमर या क्लाइंट्स का डेटाबेस निकाल सकते हैं और दुनिया के किसी भी देश के कस्टमर्स या क्लाइंट्स का डेटाबेस निकाल सकते हैं और ये कस्टमर्स का डेटा आप हजारों की तादाद में निकाल सकते हैं। कैसे, मैं सिखाऊंगा इसी video में बारीकी से आपका हाथ पकड़कर। फिर उस डेटाबेस को बहुत सुंदर तरीके से एक एक्सेल शीट में डालना भी आपको मैं सिखाऊंगा इसी video में, और यह काम भी आपके mobile phone से ही हो जाएगा और सारा कुछ आपको 100% free में मिलेगा। और फिर आप इस अनमोल डेटाबेस को सारी दुनिया की छोटी बड़ी कंपनीज को बेचकर मुंह मांगी कीमत वसूल सकते हैं। अब आप सोचेंगे कि अपने घर बैठे-बैठे आपको वो कंपनियां कैसे मिल जाएंगी जो आपका ये कस्टमर का डेटाबेस खरीदना चाहेंगी। ये तो सबसे ज्यादा जरूरी जानकारी है। ये इंफॉर्मेशन मैं आपको पूरी डिटेल्स के साथ इसी video में दिखाऊंगा और सिखाऊंगा। देखिए दोस्तों, काम इस तरह से होगा। सबसे पहले दुनिया की एक जानी मानी freelancing site पर 100% free में रजिस्ट्रेशन कर लेना है। यही वो freelancing site है जहां से आपको वो कंपनियां मिलेंगी जो बहुत अच्छी कीमत देकर आपसे कस्टमर्स का डेटाबेस खरीदेंगी। और इसी freelancing site से आज की डेट में 150 से ज्यादा भारतीय लोग कस्टमर डेटाबेस बेचकर बहुत अच्छी कमाई कर रहे हैं। वो कौन-कौन से लोग हैं, कितनी-कितनी कमाई करते हैं, ये लाइव प्रूफ मैं आपके स्क्रीन पर आपकी आंखों के सामने दिखाऊंगा ताकि आप भी मोटिवेट हो, आपको लगे हाँ इस तरह से काम हो सकता है। जब इतने लोग कमा रहे हैं तो आप भी ये काम कर सकते हैं बिना पैसा लगाए घर बैठकर, तो क्यों ना ट्राई कर लिया जाए। तो आप भी उन्हीं 150 भारतीय लोगों की तरह इसी freelancing site से कंपनियां पकड़ लेंगे और उन्हें डेटाबेस बेच देंगे और US Dollars में कमाई कर लेंगे। कैसे करना है मैं बहुत डिटेल में इसी video में आपको बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको चार अलग-अलग mobile ऐप्स और वेबसाइट टूल का इस्तेमाल कर कर सिर्फ अपने mobile phone से ही कस्टमर्स का डेटाबेस निकालना सिखाऊंगा इंटरनेट से। इस काम को टेक्निकली कहते हैं Data Scraping. फिर इस कस्टमर के डेटाबेस को एक बहुत ही सुंदर तरीके से एक्सेल शीट में डालना भी आपको सिखाऊंगा और यह भी दिखाऊंगा कि कस्टमर को उसके बाद कैसे भेजना है। ये सारा काम आपने आज से पहले कभी नहीं किया, मुझे ये अच्छी तरह से पता है, लेकिन मैं आपको ये गारंटी देता हूं कि इस video के खत्म होने से पहले ये सारा काम आप 100% सीख चुके होंगे। बिना एक पैसा लगाए सिर्फ अपने नए पुराने mobile phone से आप कमाई कर पाएंगे। तो चलिए सब दिखाता हूं और सिखाता हूं। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे लैपटॉप का स्क्रीन। मैं अभी आपको अपने mobile phone पर भी लेकर चलूंगा। पहले मैं लैपटॉप पर आपको वो साइट खोल के दिखाता हूं जहां से सैकड़ों भारतीय लोग Data Scraping करते हैं सिर्फ google maps के ऊपर और बहुत अच्छी कमाई करते हैं घर बैठकर US Dollars में। ठीक है, तो दोस्तों ये है Fiverr freelancing site, दुनिया की सबसे बड़ी और जानी मानी और जेन्युइन freelancing site है। Fiverr freelancing site के ऊपर 100% फ्री में रजिस्ट्रेशन होता है। कैसे होता है उसके बारे में एक video बनाकर मैंने पहले से यूट्यूब पर डाल रखा है। उस video का लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है, आप क्लिक करके देख लीजिए। सिर्फ पांच मिनट में 100% फ्री में Fiverr freelancing site पर अपना अकाउंट बना लीजिए। जब आपका अकाउंट बन जाएगा तो इस तरह से आपका होम पेज खुलेगा। अब मैं ये साइट अपने mobile phone पर भी आपको चलाकर दिखा देता हूं। अब मेरा mobile phone आपके सामने आ गया। अब मेरे mobile phone पर भी आप देख सकते हैं Fiverr freelancing site खुली हुई है। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप Fiverr freelancing site का डेस्कटॉप वर्जन ही अपने mobile phone पर चलाएं। कैसे चलता है, सबसे ऊपर राइट हैंड में जहां तीन डॉट्स लगे हैं, मैं क्लिक करूंगा तो एक विंडो खुल गई। इस विंडो में नीचे से तीसरी कैटेगरी है डेस्कटॉप साइट। मैं जैसे ही यहां क्लिक करूंगा Fiverr freelancing site का डेस्कटॉप वर्जन आपकी आंखों के सामने खुल गया दोस्तों। तो इस तरह से आप कोई भी साइट डेस्कटॉप मोड या वर्जन में अपने mobile phone पर आराम से चला सकते हैं। आपको लैपटॉप की जरूरत ही नहीं है दोस्तों। आजकल जितनी भी मॉडर्न साइट्स बनती हैं इस तरह से कि वो आपके mobile phone में उसी तरह से चलती हैं जैसे लैपटॉप पर चलती हैं। अब मैं mobile phone आपके सामने से हटा दूंगा और सारा काम आपको अपने लैपटॉप पर ही दिखाऊंगा। तो अब हम दोबारा अपने लैपटॉप पर पहुंच गए। अब दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा Payment Proof. ठीक है, जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि कितने सारे भारत के लोग यही Data Scraping कर कर गूगल मैप से कितनी अच्छी कमाई करते हैं US Dollars में। चलिए अब मैं आपको आपकी आंखों के सामने ये प्रूफ दिखाता हूं। सबसे ऊपर जाएंगे, ये सर्च बार है, यहां मैं टाइप करूंगा गूगल मैप स्क्रैपिंग। अब आप देख सकते हैं दोस्तों Fiverr freelancing site पर आज की डेट में एक हजार से ज्यादा लोग सिर्फ और सिर्फ गूगल मैप स्क्रैपिंग कर कर सारी दुनिया में अपने घरों में बैठकर बहुत अच्छी कमाई कर रहे हैं। लेकिन आप जानना चाहते हैं भारत के लोग कौन से हैं, ठीक है, वो मैंने आपको प्रॉमिस किया था दिखाऊंगा। चलिए वो दिखाता हूं। जहां ये लिखा है लोकल सेलर्स, मैं यहां क्लिक कर दूंगा, देखिए ग्रीन हो गया। अब ये दिखा रहा है 142।
142 भारत के ही लोग हैं जो गूगल मैप स्क्रैपिंग का काम पकड़ते हैं सिर्फ fiverr freelancing site से, और कितना पैसा कमाते हैं आप अपनी आंखों से देखिए। देखिए मैं नीचे आता हूं तो ये एक व्यक्ति हैं, ये भारत के हैं, ये 23 काम पूरा करके दे चुके हैं, पांच डॉलर लेते हैं एक काम का। तो ये व्यक्ति कमा चुके हैं करीब 100 US Dollars, यानी करीब सात साढ़े सात हजार रुपया। और नीचे आते हैं, अब आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ तीन और भारत के ही लोग हैं। देखिए कितनी अच्छी कमाई कर रहे हैं। ये जो पहले व्यक्ति हैं ये करीब 200 से ज्यादा काम पूरे करके दे चुके हैं, पांच डॉलर लेते हैं एक काम करने का, यानी ये व्यक्ति एक हजार डॉलर कमा चुके हैं, यानी करीब सत्तर पचहत्तर हजार रुपया। ये दूसरे भारतीय हैं, ये करीब 100 काम पूरे करके दे चुके हैं, ये एक काम का बीस डॉलर लेते हैं, यानी ये करीब करीब दो हजार US डॉलर कमा चुके हैं दोस्तों, यानी करीब करीब डेढ़ लाख रुपया। ये एक और भारत के व्यक्ति हैं, ये 230 से ज्यादा काम पूरे करके दे चुके हैं और दस डॉलर लेते हैं एक काम का, यानी कि करीब करीब 2300 US Dollars कमा चुके हैं अभी तक, यानी एक लाख साठ हजार रुपया करीब करीब। इस तरह से आप अपनी आंखों से देख सकते हैं दोस्तों। ये एक और भारत के ही व्यक्ति हैं, ये भी सिर्फ गूगल मैप से ही Data Scraping करते हैं, 126 काम पूरे करके दे चुके हैं। ये पांच डॉलर लेते हैं, कोई दस डॉलर लेता है, आपकी मर्जी है, पच्चीस डॉलर भी लेते हैं, पचास डॉलर भी लेते हैं लोग, ये तो आप पर डिपेंड करता है। आप सौ डॉलर दो सौ डॉलर भी डिमांड कर सकते हैं। अगर कोई कस्टमर बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है, वो बहुत ज्यादा जरूरतमंद है, तो वो कोई भी कीमत देकर आपसे डेटा खरीद लेगा, क्योंकि इस डेटा के जरिए वो आगे कमाई करेगा। तो ये आपके सामने है Payment Proof दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ये जो आपको छोटे-छोटे से बॉक्सेस दिख रहे हैं, ये सब के सब विज्ञापन डले हैं, इनको टेक्निकली गिग्स कहते हैं freelancing की दुनिया में, ठीक है। इनको आप एडवर्टीजमेंट या इश्तिहार भी कह सकते हैं। ये 100% फ्री में डलता है दोस्तों, और आप चाहें तो जितने मर्जी इस तरह के इश्तिहार इस साइट के ऊपर डाल सकते हैं, जिसका नाम है fiverr freelancing site. ये इश्तिहार इतना ही अच्छा फ्री में कैसे डलेगा मैं अब आपको डाल के दिखाता हूं, ताकि आपका भी इसी तरह का विज्ञापन fiverr freelancing site पर बन जाएगा। कस्टमर आपका विज्ञापन देखेंगे, आपको ऑर्डर देंगे, आप काम पूरा करके कस्टमर को वापस देंगे और US Dollars में कमाई करेंगे घर बैठ के। आप चिंता मत कीजिए, मैं इसी वीडियो में बड़ी बारीकी से आपको ये सिखाने जा रहा हूं कि आपने गूगल के ऊपर Data Scraping का काम कैसे करना है। आपने आज से पहले नहीं किया, ये मुझे अच्छी तरह से पता है, मैं आपको सिखाऊंगा, आप सीख जाएंगे इसी वीडियो में। तो चलिए पहले अपना इस तरह का एक विज्ञापन बनाकर डालते हैं। सबसे ऊपर देखिए जहां लिखा है स्विच टू सेलिंग, यहां क्लिक कर दूंगा। उसके बाद ये पेज खुल जाएगा। यहां आपको एक मेरी फोटो दिख रही है, ऐसी ही फोटो आपकी दिखेगी जब आप fiverr freelancing site के ऊपर 100% फ्री में रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। मैं आपको बता चुका हूं कैसे करना है। सबसे ऊपर देखेंगे जहां लिखा है गिग्स, यहां क्लिक कर देंगे तो ये पेज खुल जाएगा। यहां पर जहां लिखा है क्रिएट न्यू गिग, यहां क्लिक कर देंगे तो ये पेज खुल जाएगा। अब हम यहां पर अपना 100% फ्री में गिग, विज्ञापन, इश्तिहार या एडवर्टीजमेंट बनाकर डालेंगे। देखिए दोस्तों, fiverr freelancing site के ऊपर इश्तिहार, विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट का टेक्निकल नाम गिग है, ठीक है, आप कंफ्यूज मत होइएगा, ओके। अब हम इस विज्ञापन का एक टाइटल डालेंगे जो सबसे ऊपर कस्टमर को दिखाई देगा, ठीक है। अब मैं वो यहां आपको डालकर दिखाता हूं। ये I will already लिखा हुआ आएगा, इसके आगे टाइप करना है। मैं टाइप करता हूं I will scrap data from Google maps. ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ आपने कहीं पर भी फुल स्टॉप वगैरह नहीं लगाना है, नहीं तो वो एक्सेप्ट नहीं होता है, ठीक है। आप 80 कैरेक्टर्स तक लिख सकते हैं, मैंने अभी कम ही लिखा है। अब नीचे आएंगे, देखिए कैटेगरी लिखा है। इस विज्ञापन की अब हम कैटेगरी डिसाइड करेंगे कि fiverr freelancing site के ऊपर हमारा ये गिग, विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट आखिर किस कैटेगरी में दिखेगा। ये कैटेगरी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ठीक ढंग से चूज करनी है, तभी आपका विज्ञापन किसी भी कस्टमर तक पहुंचेगा। सबसे ऊपर देखेंगे जहां लिखा है programming and tech, data analysis and reports, ये वो कैटेगरी है, ये ऑटोमेटिकली सजेस्ट करता है दोस्तों, आपको ढूंढनी नहीं पड़ेगी। 99% केसेस में आपको भी ये सजेस्ट ऑटोमेटिकली करेगी साइट, ठीक है। अगर नहीं करती है तो आप ये ढूंढ लीजिएगा, बहुत आसान है, यहां से ढूंढ सकते हैं। ओके, अभी फिलहाल मैं ये चूज कर लेता हूं। उसके सामने आप देख सकते हैं ये सब कैटेगरी है, ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो चुकी है, इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, उसके बाद अगला सेक्शन है सर्विस टाइप। यहां से मैं आपको ड्रॉप डाउन करके दिखा देता हूं कौन सी कैटेगरी लेनी है। देखिए ये लेनी है डेटा माइनिंग एंड Scraping, ठीक है, मैंने इस पर क्लिक कर दिया। इसके नीचे एक और सेक्शन है, लिखा है गिग मेटा डेटा, ठीक है, यहां पर लिखा है select the tool for which you provide services, इसमें आपने एक्सेल सेलेक्ट कर लेना है बस, ठीक है। और उसके बाद नीचे आ जाएंगे। अब अगला सेक्शन है सर्च टैग्स। ओके, ये बहुत आवश्यक है, जरूरी है। आपका ये जो विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट बन रहा है, इसमें जो आप टैग्स डालेंगे उनके बेसिस पर ही आपका जो विज्ञापन, एडवर्टीजमेंट या इश्तिहार या गिग है ये कस्टमर तक पहुंचता है, ठीक है। आप आसान भाषा में ये समझ लीजिए, अगर कोई भी कस्टमर पूरी दुनिया से आकर fiverr freelancing site के ऊपर वो लोग ढूंढता है जो उसको google maps से डेटा निकाल कर देंगे, तो वो fiverr के सर्च बार में क्या टाइप करेगा, ठीक है। हमने उन्हीं कीवर्ड्स को या शब्दों को इमेजिन कर लेना है और यहां पर सर्च टैग में डाल देना है। अब मैं आपको डालकर दिखाता हूं Data Scraping. अब मैं एंटर बटन पर क्लिक कर दूंगा तो ये एक टैग बन गया, ठीक है। आप इस तरह के पांच टैग्स डाल सकते हैं, मैं एक दो और डालकर दिखा देता हूं। डेटा माइनिंग, ये देखिए अपने आप दिखा दिया, ठीक है, ये भी बन गया। एक और डाल देते हैं डेटा कलेक्शन, ठीक है। मैंने तीन टैग्स डाल दिए हैं। अब मैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। अब ये पेज खुल जाएगा। यहां पर हम अपने इस विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट में रेट लिखेंगे, यानी कि हम google maps के ऊपर जो डेटा निकाल कर देंगे क्लाइंट को, उसका रेट क्या है ये हम अपने विज्ञापन में ही डाल देंगे, ठीक है। वो कैसे डालना है अब मैं आपको वो डाल के दिखाता हूं। सबसे ऊपर देखिए जहां लिखा है थ्री पैकेजेस, ठीक है, ये आपको इस तरह से मिलेगा। जैसे ही मैं यहां क्लिक करूंगा ये ग्रीन हो जाएगा, एक ये बॉक्स खुलेगा, इसको बंद कर दीजिएगा। देखिए ये ग्रीन हो गया और उसके बाद यहां पर ये तीन पैकेजेस का एक सेक्शन खुल गया, ये हम भर देंगे। हमारे विज्ञापन में ये क्लाइंट को दिखेंगे कि भैया ये व्यक्ति जिसका ये एडवर्टीजमेंट है वो Data Scraping करता है google maps के ऊपर और उसके ये ये रेट्स हैं, ठीक है। अब मैं आपको ये रेट भर के दिखाता हूं। ये एक तरह के पैकेजेस हैं दोस्तों, तीन अलग अलग हैं, सबसे सस्ता बेसिक, उससे महंगा स्टैंडर्ड और सबसे बढ़िया प्रीमियम, ठीक है। कैसे भरना है मैं आपको भर के दिखा देता हूं। सबसे पहले बेसिक पैकेज का एक नाम रख लेंगे, आप बढ़िया सा कोई नाम रखिएगा, मैं फिलहाल एक सिंपल सा नाम डाल देता हूं बेसिक पैकेज। उसके नीचे आएंगे तो लिखा है कि आप बेसिक पैकेज में क्लाइंट को देंगे क्या क्या, ठीक है, मैं वो यहां लिख देता हूं। मैं यहां डाल देता हूं कि मैं क्लाइंट को 200 बिजनेस लीड्स दूंगा, ठीक है, यानी कि 200 अलग-अलग कंपनीज की डिटेल्स निकाल कर दूंगा। ओके दोस्तों, मैं यहाँ जो भी लिख रहा हूं जरूरी नहीं है कि आपको यही लिखना है, मैं आपको सिर्फ सिखा रहा हूं कैसे लिखना है। ये 200 की जगह आप 20 भी कर सकते हैं, 2 भी कर सकते हैं, 2000 भी कर सकते हैं, आपकी इच्छा है, ठीक है। उसके नीचे आएंगे डिलीवरी टाइम, यानी मैं ये काम कितने दिनों में करके दूंगा। यहां मैंने ले लिया 1 डे। आप परेशान मत होइएगा ये सोचकर कि इतना सारा काम एक दिन में कैसे होगा। बहुत आसान है दोस्तों, कुछ मिनट्स में होता है, आपके mobile phone से होता है, फ्री में होता है। मैं आपको करके दिखाऊंगा, आप बने रहिए। उसके नीचे लिखा है पेजेस माइंड स्क्रैप, यानी कितने पेजेस के अंदर ये होगा डेटा। तो अप्रोक्सीमेटली 2 पेज का डेटा आप समझ लीजिएगा ये होगा। ओके, उसके बाद नीचे आ जाएंगे, उसके नीचे लिखा है सोर्सेज माइंड, यानी कि कितनी सोर्सेज से आप डेटा निकाल के देंगे। तो मैंने यहां सेलेक्ट कर लिया 1। ओके, उसके बाद नीचे आएंगे रिविजन्स, यहां हम कोई रिविजन्स नहीं देंगे क्योंकि ये बेसिक पैकेज है, वो हम महंगे वाले पैकेजेस में देंगे। मैं अभी आपको करके दिखाता हूं। इसका जो रेट है वो यहां हम लिखेंगे, हम लिख देंगे दस डॉलर। आप चाहें तो इसको पांच डॉलर भी लिख सकते हैं, पांच डॉलर से नीचे नहीं रख सकते हैं। Fiverr freelancing site की यह पॉलिसी है कि आप यहां पर किसी भी काम का पांच डॉलर से कम चार्ज कर ही नहीं सकते। Fiverr freelancing site आपसे ये कहती है आप काम करने आए हैं, थोड़ा सा अच्छा पैसा कमाइए, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा आप सौ डॉलर, दो सौ डॉलर कुछ भी रख सकते हैं, ये आपकी इच्छा है, लेकिन कम से कम पांच डॉलर। तो मैंने दस डॉलर रख लिया। अब मैं अगला पैकेज फिल करूंगा, इसका नाम है स्टैंडर्ड। मैंने इस पैकेज का नाम रख दिया स्टैंडर्ड पैकेज। उसके बाद नीचे आऊंगा, उसके बाद इस पैकेज की डिटेल्स में मैं डाल दूंगा 500 business leads with all details. उसके बाद नीचे आएंगे डिलीवरी टाइम, ये भी एक दिन ही रखेंगे दोस्तों, बहुत आसान है, आप चिंता मत कीजिए। उसके बाद पेजेस माइंड, यहाँ पे हम ले लेंगे 3 पेज। उसके बाद सोर्सेज, ये एक ही रखना है। उसके बाद और नीचे आएंगे रिविजन्स, यहाँ पर एक रिवीजन आप रख लीजिएगा, यानी कि आप इस स्टैंडर्ड पैकेज में क्योंकि रेट ज्यादा लेने वाले हैं, अगर आपने उसे कुछ काम करके दिया, उसमें क्लाइंट ने थोड़ा बहुत ऑब्जेक्शन किया, तो आप उसे एक बार रिवाइज करके दोबारा दे देंगे। इस पैकेज का हम रेट रखेंगे तीस US Dollars, ठीक है। उसके बाद हम आ जाएंगे प्रीमियम पैकेज के ऊपर, इसका नाम मैंने रख दिया प्रीमियम पैकेज। इसमें हम क्लाइंट्स को क्या देंगे, 1000 business leads with all details. इस पैकेज में हम क्योंकि ज्यादा काम करके दे रहे हैं तो डिलीवरी टाइम जो है हम वो 2 दिन का रख सकते हैं। आप चाहें तो जितना मर्जी रख सकते हैं दोस्तों, 14 दिन का भी रख सकते हैं, 45 डेज का भी रख सकते हैं, 90 डेज का भी रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप अपने इश्तिहार, गिग या एडवर्टीजमेंट में कम समय में काम पूरा करके देंगे तो आपको काम मिलने के चांसेस ज्यादा रहेंगे दोस्तों, क्योंकि कस्टमर को काम जनरली जल्दी से जल्दी चाहिए होता है। तो मैंने ये 2 दिन रख लिया। उसके बाद नीचे आएंगे, उसके बाद पेजेस माइंड में हम रख लेंगे 8 पेजेस, सोर्सेज माइंड में एक ही रहेगा, रिविजन्स हम 2 दे देंगे क्योंकि हम यहां पर रेट ज्यादा रखने वाले हैं, ठीक है। प्रीमियम पैकेज का हम रेट ज्यादा रख सकते हैं सिक्सटी US Dollars, ठीक है। उसके बाद और नीचे आएंगे, लिखा हुआ है ऐड एक्स्ट्रा सर्विसेज, आप चाहें तो यहां से कुछ एक्स्ट्रा सर्विसेज ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये जरूरी नहीं है तो मैं इसे फिलहाल छोड़ देता हूं। और उसके बाद नीचे आएंगे तो लिखा है सेव एंड कंटिन्यू, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब दोस्तों हम अपने इस विज्ञापन या गिग या एडवर्टीजमेंट में डिस्क्रिप्शन डालेंगे। बहुत ही जरूरी चीज है क्योंकि जो भी कस्टमर आपके विज्ञापन तक पहुंचेगा आपके विज्ञापन में लिखा हुआ डिस्क्रिप्शन अगर बहुत अच्छा है, कैची है, तो उसको पढ़कर आपसे कांटेक्ट करेगा। 1200 कैरेक्टर्स तक लिख सकते हैं, आप देख सकते हैं कम से कम 120 कैरेक्टर्स लिखने होते हैं, ठीक है। तो मैं फिलहाल यहां पर एक दो लाइनें लिख देता हूं। I shall provide business details of any category of business from any region and country of the world. I am very hard working and honest person. देखिए दोस्तों, अपने बारे में बढ़ा चढ़ा कर लिखिएगा। जितना ज्यादा बढ़ा चढ़ा कर लिखेंगे उतने ज्यादा काम मिलने के आपको चांसेस होंगे। आप अपना इश्तिहार या विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट बनाकर डाल रहे हैं दोस्तों। आपने देखा होगा जब भी कोई कंपनी अपने प्रोडक्ट्स या सर्विसेज बेचने के लिए कोई भी विज्ञापन चलाती है टीवी पर, सोशल मीडिया पर या प्रिंट में, तो वो अपने प्रोडक्ट्स या सर्विसेज के बारे में बढ़ा चढ़ा कर लिखते हैं, ठीक है। तो आपने भी बढ़ा चढ़ा कर लिखना है, ठीक है। ये एक्सेप्टेड है पूरी दुनिया में, ओके। तो आप घबराइए मत, बहुत बढ़ा चढ़ा कर लिखिए तभी काम मिलेगा। उसके बाद नीचे आ जाएंगे। उसके बाद अगला सेक्शन है फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। आप चाहें तो यहां पर ये इमेजिन कर कर कि जो भी कस्टमर आपके इस विज्ञापन पर आएगा उसके दिमाग में किस किस तरह के सवाल या क्वेश्चंस आएंगे वो आप सोचकर यहां लिख सकते हैं और उनके जवाब भी अपनी तरफ से डाल सकते हैं, ताकि जो कस्टमर है उसे आपसे कॉन्टेक्ट किए बिना उसके मन में जितनी भी दुविधाएं हैं उनके जवाब आपके विज्ञापन में ही मिल जाएं। लेकिन ये जरूरी नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल मैं छोड़ देता हूं। अगर आप डालना चाहते हो तो जहां लिखा है ऐड एफएक्यूज, यहां पर जाएंगे तो आप सवाल भी डाल पाएंगे और उनके जवाब भी डाल पाएंगे, ठीक है। अब मैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। अब देखिए हम अगले पेज पर आ गए। यहां लिखा है get all the information you need from buyers to get started, यानी कि हम अपने विज्ञापन में ही ये भी इंफॉर्मेशन डाल देंगे कि अगर उस कस्टमर ने आपको काम दिया तो काम देने से पहले उसे आपको क्या-क्या देना होगा, उसके बाद ही आप काम शुरू या स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब वो भी हम यहां डाल देते हैं। क्या डालना है मैं आपको बता देता हूं। ऐड न्यू क्वेश्चन पर क्लिक करेंगे, यहां हम लिख देंगे 50% एडवांस ऑफ द डील, यानी कि कस्टमर ने आपसे कांटेक्ट किया, आपका विज्ञापन देखकर वो आपसे काम कराने के लिए राजी हो गया, तो जितने पैसों में काम फिक्स होगा उसका 50% वो पहले आपको एडवांस देगा काम शुरू होने से पहले, ठीक है। तो ये हमने पहले लिख दिया और उसके बाद नीचे आएंगे जहां लिखा है ऐड, यहां क्लिक कर देंगे। ये देखिए यहां लिखा हुआ आ गया 50% advance of the deal, okay. यानी ये वो पढ़ लेगा कस्टमर आपके विज्ञापन को देखकर और तभी आपसे कॉन्टेक्ट करेगा अगर वो आपको 50% एडवांस देने के लिए तैयार है, ओके। अब हम दूसरा सवाल यहां से ऐड कर देते हैं कि हमें और क्या-क्या चाहिए कस्टमर से। अब मैं यहां लिख दूंगा business category of the business and region country from where data is required, यानी कि कस्टमर को आपको यह बताना पड़ेगा कि उसको किस कैटेगरी, किस मुल्क, किस देश, दुनिया के किस हिस्से से डेटा चाहिए कंपनियों का, ठीक है। तो कस्टमर ही ये डिटेल्स आपको देगा। उसके बाद नीचे जहां ऐड लिखा है यहां क्लिक कर देंगे तो ये दूसरा क्वेश्चन भी यहां आ गया, ठीक है। और आप चाहें तो इसी तरह से जितने मर्जी क्वेश्चंस यहाँ से ऐड करते हुए जा सकते हैं, ठीक है। अभी फिलहाल मैंने सिर्फ दो ही डाले हैं। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों ये अगला पेज खुल गया। अब हम अपने इस विज्ञापन या इश्तिहार में कुछ फोटोग्राफ्स डालेंगे ताकि ये अट्रैक्टिव लगे और कोई भी कस्टमर अगर देखे तो तुरंत खोलकर पढ़ना चाहे। अब हम यहाँ पर नीचे आएंगे, देखिए सबसे ऊपर लिखा है गिग वीडियो। अगर आप चाहें और आप कंफर्टेबल हो तो apne mobile phone में ही सामने वाले कैमरे से अपना ही एक वीडियो शूट करके जिसमें आप बोल रहे हैं कि मैं बहुत बढ़िया Data Scraping कर दूंगा आपके लिए google maps के ऊपर, यहां पर अपलोड कर सकते हैं, जरूरी नहीं है, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो लिखा है गिग फोटोज, ये जरूरी है, इसके बिना आपका ये विज्ञापन गिग या इश्तिहार बनकर डलेगा ही नहीं freelancing site पर, ओके। तो ये डालना आवश्यक है। ये फोटो आप गूगल सर्च से कोई भी निकाल सकते हैं, हमने भी एक फोटो निकाल कर रखी हुई है, वो मैं यहां पर अपलोड कर दूंगा। ब्राउज पर जाएंगे, ये फोटो मैंने एक सेलेक्ट कर ली, ये देखिए यहां पर आ गई, ओके। उसके बाद नीचे आएंगे तो ये लिखा है गिग ऑडियो। अगर आप चाहें तो अपना कोई ऑडियो apne mobile phone में रिकॉर्ड कर कर जिसमें आप अपनी कैपेबिलिटीज के बारे में बता रहे हैं कि भैया मैं बहुत बढ़िया Data Scraping करूंगा, इंफॉर्मेशन ढूंढ के दूंगा google maps के जरिए, वो भी आप रिकॉर्ड कर कर यहां से अपलोड कर सकते हैं, लेकिन ये भी आवश्यक नहीं है। आवश्यक ये है, इसके बिना गिग पूरा नहीं होता है, आपका एडवर्टीजमेंट पूरा नहीं होता, इसलिए मैंने फिलहाल ये डालकर आपको दिखा दिया। उसके बाद नीचे आ जाएंगे, आप चाहे तो यहाँ पर कोई पीडीएफ के अंदर कोई फाइल भी अपलोड कर सकते हैं जिसमें आपने अपनी कैपेबिलिटीज के बारे में कुछ बताया हो, हालांकि ये भी आवश्यक नहीं है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों हमारा ये विज्ञापन एडवर्टीजमेंट या इश्तिहार पूरा हो चुका है, ठीक है। लिखा हुआ है almost there, let's publish your gig and get some buyers rolling in. अब मैं यहाँ पब्लिश गिग पर क्लिक कर दूंगा। ऐसा करते ही दोस्तों ये एक विंडो खुलेगी जो एक पेड सर्विस है, fiverr freelancing site के जरिए ऑफर की जाती है लोगों को। ये नहीं लेनी है किसी भी हालत में। हालांकि fiverr freelancing site एक 100% जेन्युइन साइट है दोस्तों, लेकिन ये भी कुछ ना कुछ पेड प्रमोशन करते ही हैं, ठीक है। ये आपने भूल जाना, ये मैं आपको समझाऊंगा भी नहीं क्या है, क्योंकि इसको लेने के पैसे लगते हैं, ठीक है। तो हमने बिना पैसे दिए यहां पर अपना विज्ञापन डालना है और कमाई करनी है, ठीक है। नीचे आ जाएंगे तो इस तरफ डन पर क्लिक कर देंगे। ये व्यू ऑल कोर्सेज पर गलती से भी क्लिक मत कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये डन पर मैंने क्लिक कर दिया। अब देखिए ऊपर लिखा हुआ आ गया congratulations on creating your new gig, ठीक है। उसके नीचे ये हमारा गिग है, ये जो विज्ञापन हमारा डाला है। आप चाहें तो और भी बहुत सारे डाल सकते हैं, वो एक के बाद एक नीचे दिखेंगे। अब मैं आपको दिखाता हूं कि इस तरह से जो आप अपना विज्ञापन बनाएंगे वो कस्टमर को कैसे दिखेगा, वो आपको मैं खोल के दिखाता हूं। अब देखिए यहां पर जाएंगे, ये एक बटन है, मैंने यहां क्लिक कर दिया। देखिए यहां लिखा हुआ है प्रीव्यू, यहां से हम चेक करेंगे कि हमारा ये विज्ञापन कैसे बना है। हम इसको एडिट कर सकते हैं दोस्तों, एडिट बटन पर क्लिक करके हम इसको शेयर कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। अभी वीडियो नहीं डाला है गिग में तो यहां से ऐड वीडियो भी कर सकते हैं बाद में भी, ठीक है। फिलहाल मैं प्रीव्यू पे क्लिक करके आपको दिखाता हूं कि ये विज्ञापन कस्टमर को fiverr freelancing site पर कैसा दिखेगा। अब दोस्तों ये हमारा इश्तिहार 100% free में बन गया, इसी तरह से आपका भी बन जाएगा। और यहाँ पर वो फोटो है जो मैंने आपके सामने डाली थी, ये वो टाइटल है, ये मैंने रेट्स रखे थे अलग अलग, बेसिक पैकेज का दस डॉलर, स्टैंडर्ड प्रीमियम आपको याद होगा, ठीक है। और उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमने कुछ डिटेल्स डाली थी डिस्क्रिप्शन में, वो यहाँ दिखेंगी, ठीक है। और उसके बाद नीचे आएंगे, ये फोटो मेरी दिख रही है, आपकी दिखेगी क्योंकि ये गिग आप बनाएंगे, आपके अकाउंट से बनेगा fiverr के, ठीक है। और कस्टमर चाहे तो यहां से आपको कॉन्टेक्ट कर पाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो ये देखिए आपकी कंट्री दिखेगी, उसके बाद यहाँ पर कुछ और डिटेल्स दिखेंगी और उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर भी एक रेट्स का सेक्शन दिखेगा, ठीक है। तो यहां से वो अपने लिए पैकेज सिलेक्ट कर लेगा। और नीचे आएंगे तो देखिए देखिए ये हमने टैग्स डाले थे, ये आप पांच डाल सकते हैं, मैंने तीन ही डाले थे, आपको याद होगा। तो दोस्तों ये हमारा एक विज्ञापन बनकर fiverr freelancing site पर डल चुका है। तो दोस्तों अब हमारा एक विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट बनकर डल चुका है fiverr freelancing site पर, आपने देख लिया, पांच दस मिनट में बन जाता है। Let's say कि आपने भी इसी तरह का विज्ञापन बनाकर freelancing site पर डाल दिया। अब कस्टमर्स आते हैं, आपसे डील करेंगे और आपसे ये डेटाबेस खरीदने की इच्छा आपको जाहिर करेंगे। तो आपको अब ये कस्टमर का डेटाबेस निकालना भी तो है, तभी तो आप बेचकर पैसे कमा पाएंगे। अब वो आप कैसे करेंगे? पूरी दुनिया की अलग अलग लोकेशन से, अलग अलग मुल्कों से, अलग अलग कैटेगरी का कस्टमर का डेटाबेस कैसे निकालना है, जिसको हम टेक्निकली कहते हैं Data Scraping. तो अब मैं आपको सिखाऊंगा वो कैसे करना है। वो सारा काम दोस्तों मैं आपको अपने mobile phone पर ही सिखाऊंगा ताकि आपको समझने में आसानी रहे। Data Scraping या कस्टमर का डेटाबेस निकालने का काम सीखकर हम वापस अपने लैपटॉप पर आएंगे और फिर मैं आपको यह दिखाऊंगा कि fiverr freelancing site से आप जो भी कमाई करेंगे वो सुरक्षित तरीके से आपके भारत के सेविंग बैंक अकाउंट में कैसे पहुंचेगी। तो सबसे पहले मैं आपको mobile phone से ही कस्टमर्स का डेटा निकालना सिखाऊंगा। उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे एक हंड्रेड परसेंट free बहुत ही बढ़िया वेबसाइट टूल जिसका नाम है इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर। लेकिन ये वेबसाइट टूल है जिसका नाम है इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर, ये mobile phone पर काम नहीं करता है। तो हमने एक तरीका, एक जुगाड़, एक ट्रिक ढूंढ निकाली है जिससे ये आपके नए पुराने mobile phone में आराम से चल जाएगा। ये टूल बेसिकली लैपटॉप या डेस्कटॉप पर ही काम करता है, लेकिन मैं आज के वीडियो में अब आपको बताने जा रहा हूं कि ये आपके mobile phone पर कैसे चलेगा, ताकि अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है तो भी आप कमाई कर पाएं। उसके लिए मैं अभी आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। सबसे पहले हमने एक वेब ब्राउजर अपने mobile phone में डाउनलोड कर लेना है, उसका नाम है Yandex Browser। उसके बाद हमने Yandex Browser में ही इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर टूल को एज ए एक्सटेंशन अटैच कर देना है। उसके बाद ये स्पेशल टूल या औजार जिसका नाम है इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर आपके नए पुराने mobile phone से भी दुनिया के किसी भी हिस्से या मुल्क में रहने वाले कस्टमर्स का हर तरह का डेटा स्क्रैप कर पाएगा, निकाल पाएगा। ठीक है, अब मैं ये सब आपको धीरे-धीरे करके प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, सिखाऊंगा। जितने भी टूल्स, वेबसाइट्स या mobile ऐप्स का मैं इस्तेमाल करूंगा, उन सब के लिंक्स मैं इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आप चिंता मत कीजिए दोस्तों, मैं कुछ भी छोड़ता नहीं हूं, मैं बाल की खाल निकाल देता हूं, लेकिन आपको ट्रेनिंग पूरी दूंगा, video जितना मर्जी लंबा हो जाए। तो चलिए मेरे mobile phone पर चलते हैं। तो दोस्तों ये है मेरे mobile phone का स्क्रीन। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था, ये Data Scraping का काम अगर आपने mobile phone पर करना है तो वो क्रोम ब्राउजर में नहीं हो सकता है। उसके लिए स्पेशल ब्राउजर चाहिए जिसका नाम है Yandex browser with protect. ठीक है, 100% free है। मैंने Yandex browser का Download लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये इस तरह से आपके mobile phone पर खुल जाएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों 4.4 की रेटिंग है और 100 मिलियन यानी 10 करोड़ से ज्यादा डाउनलोड्स हो चुके हैं। ठीक है, 100% free है जैसा पहले भी बताया था। इसको इंस्टॉल कर लेंगे, उसके बाद ओपन कर लेंगे, उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट नेक्स्ट करते चले जाएंगे। लॉन्च प्रोग्राम पर क्लिक कर देंगे। ये एक छोटी सी विंडो आ जाएगी जहां ये क्रॉस का बटन है, यहां से इसको क्लोज कर देंगे। अब हमारा Yandex mobile browser open हो चुका है, कोई रजिस्ट्रेशन या लॉगिन की आवश्यकता नहीं है। अब हम इस Yandex browser में एक एक्सटेंशन लगाएंगे जिससे हम google maps पर Data Scraping कर पाएंगे। वो एक्सटेंशन कैसे लगेगा वो मैं आपको दिखाता हूं। सर्च बार में टाइप करेंगे इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर, सर्च पर क्लिक कर देंगे। एक छोटी सी नीचे विंडो है, इसको यहां से बंद कर देंगे। आपकी जानकारी के लिए दोस्तों बता दूं, इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर को आपने इस Yandex mobile browser में ही इस तरह से टाइप कर कर सर्च कर कर खोलना है और उसके बाद इसमें अटैच करना है। इसका अलग से कोई लिंक नहीं हो सकता है। ठीक है, तो प्रोसेस को पूरा फॉलो कीजिएगा एग्जैक्ट। और उसके बाद जो सबसे पहला वाला सर्च रिजल्ट है, गौर से देखिएगा, जहां पर ये आपको एरो दिख रहा है, यहां पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए इंस्टेंट डाटा स्क्रैपर खुल गया। इसको हम लेफ्ट की तरफ स्क्रॉल करेंगे इस तरह से और जहां लिखा है ऐड टू क्रोम ये कर देंगे। ऐड इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर, ये एक विंडो खुल गई। ऐड एक्सटेंशन पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों हमारा ये data scraping tool Yandex mobile browser के साथ अटैच हो चुका है। दोस्तों ये एक स्पेशल ट्रिक है, कई लोग इस पर्टिकुलर टूल को क्रोम पर अटैच करने की कोशिश करते हैं, वो mobile phone से नहीं होता है, वो सिर्फ लैपटॉप पर हो सकता है। ठीक है, लेकिन मैंने आपको ये ट्रिक अब बता दी है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि कैसे इस Data Scraping टूल के जरिए हम google मैप से बहुत अच्छी अच्छी जानकारियां स्क्रैप कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं, क्लाइंट को दे सकते हैं और बेच सकते हैं। अब हम अपने इस Yandex mobile browser में एक और टैब खोल लेंगे। वो कैसे खुलता है, देखिए जहां ये आपको एरो का निशान दिख रहा है यहां क्लिक कर देंगे। अब जहां ये प्लस का साइन है यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए ये Yandex की एक और विंडो खुल गई। अब हम सर्च बार में डालेंगे google maps और सर्च पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए सर्च में ये google maps जहां दिख रहा है आपको, यहां क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों देखिए एक नीचे विंडो दिख रही है, इसके अंदर जहां ये एरो का निशान है आपको, यहां पर आपने अपनी फिंगर ले जाकर इसको क्लिक कर देना है एक बार। अब ये विंडो नीचे चली गई। अब हमारा Google map Yandex mobile browser के ऊपर खुल चुका है और हमने इसमें एक Extension Tool भी अटैच कर दिया है जो यहां से डेटा माइनिंग करेगा या Data Scraping करेगा। ठीक है, अब वो सब कैसे होगा वो मैं आपको करके दिखाता हूं। अब दोस्तों जो अगला इंपॉर्टेंट स्टेप है वो ये है कि अभी ये जो गूगल मैप है इसको हमने डेस्कटॉप मोड में खोलना है। ठीक है, वो कैसे खुलेगा? सबसे नीचे जहां ये तीन डॉट्स हैं यहां क्लिक कर दूंगा तो देखिए एक विंडो खुल गई जहां लिखा है डेस्कटॉप वर्जन, यहां क्लिक कर दूंगा। अब दोस्तों आप देखेंगे कि गूगल मैप का डेस्कटॉप वर्जन इस ब्राउजर में खुल चुका है। अब आप देखेंगे लेफ्ट में सबसे ऊपर एक सर्च बार है जहां ये एरो आपको दिख रहा है, ये बहुत छोटी है, यहां पर टाइप करने में मुश्किल होगी। तो मैं क्या करूंगा, अपने फोन को घुमा लेता हूं इस तरह से। ठीक है, अब ये सर्च बार बड़ी दिख रही है। ठीक है, अब मैं यहां पर अपनी एक बार फिंगर रख दूंगा। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं कि हम कैसे गूगल मैप के जरिए Data Scraping करेंगे, वो काम अब शुरू होता है। ठीक है, गौर से देखिएगा, ये जो सर्च बार है यहां पर हम वो कैटेगरी टाइप करेंगे जिस कैटेगरी के बारे में आपको ऑर्डर मिला है क्लाइंट से कि इस कैटेगरी के दुनिया के इस देश या हिस्से से आप इस तरह की कंपनियों की डिटेल्स निकाल कर दीजिए। समझ गए दोस्तों? अब वो कैटेगरी हम यहां पर google maps की सर्च बार में टाइप कर देंगे। मैं एक एग्जांपल सोच के चल रहा हूं कि मेरे पास एक क्लाइंट है जिसने मुझसे कहा कि मुझे यूरोप की आईटी कंपनियों का डेटा चाहिए, उनके नाम, ईमेल आईडी, एड्रेस वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है, तो वो कैसे सर्च होगा मैं आपको करके दिखाता हूं। सर्च बार में टाइप करेंगे आईटी कंपनीज इन यूरोप और सर्च पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों आप देखेंगे अब हम गूगल मैप में यूरोप वाले हिस्से पर पहुंच चुके हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, ये जहां जहां पर आपको ये लोकेशंस के पिन दिख रहे हैं रेड कलर में, ये यूरोप है सारा। जब आप गूगल मैप पर इसी तरह से सर्च करें और आपको गूगल मैप पर एक पर्टिकुलर रीजन या देश या हिस्सा ना दिखे, ऐसा हो सकता है, तो आप गूगल मैप के हिस्से को रिफ्रेश कर लीजिएगा, तभी वो दिखेगा। अदरवाइज हो सकता है कि आपको भारत का ही वो हिस्सा दिखता रहे जहां पर आप बैठे हुए हैं। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम आपको आ सकती है। फिर आप कमेंट करेंगे कि सर हम तो यूरोप या दुनिया के उस हिस्से में गूगल मैप पर पहुंच ही नहीं पाए। ठीक है, तो कुछ नहीं है, बस गूगल मैप को रिफ्रेश कर दीजिएगा तो वो आपको वहीं ले जाएगा जो आपने गूगल मैप के सर्च बार में लोकेशन डाली होगी। जैसे मैंने ये डाला आईटी कंपनीज इन यूरोप। ठीक है दोस्तों, अब मैं अपना फोन दोबारा घुमाकर उसको पहले वाली पोजीशन में ले जाता हूं। अब आप देख सकते हैं दोस्तों लेफ्ट में ये बहुत बड़ी लिस्ट खुल चुकी है। आपको मैं ये थोड़ा नजदीक लाकर दिखाता हूं आपके स्क्रीन के, तो आप ये देखेंगे कि इसके अंदर एक बहुत लंबी लिस्ट है उन कंपनियों की जो यूरोप में है और आईटी के अंदर है। ठीक है, तो इसी तरह से हम गूगल मैप के सर्च बार में कोई भी कैटेगरी डालकर, लोकेशन डालकर, उस लोकेशन की उस पर्टिकुलर कैटेगरीज की कंपनी की लिस्ट इस तरह से निकाल सकते हैं। अब आप एज्यूम करके चलिए कि जो आपका क्लाइंट है वो आपसे किसी और कैटेगरी की लिस्ट मांगता है या उनकी डिटेल्स मांगता है। लेट से कोई क्लाइंट है वो आपसे कहता है कि अमेरिका में जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं जहां पर बच्चे पढ़ने जाते हैं उनकी लिस्ट निकाल कर दें। तो आपने उसी तरह से सर्च बार में टाइप कर देना है इंस्टीट्यूट्स इन यूएसए, ठीक है। इसके अलावा लेट्स से एक और क्लाइंट है, वो यूरोप में रहता है, जापान घूमने जा रहा है, उसने आपको काम दिया कि भैया मुझे जापान के एक पर्टिकुलर शहर के होटल्स की लिस्ट निकाल के दीजिए, उनमें होटल्स का नाम, उनकी रेटिंग्स, रिव्यूज, उसके अलावा उनके मोबाइल नंबर, उनके ईमेल आईडीज वगैरह वगैरह होने चाहिए। तो उसके लिए आप इस सर्च बार में टाइप करेंगे good hotels in Tokyo Japan, आप समझ गए। इसके अलावा लेट्स से एक और क्लाइंट आपसे कांटेक्ट करता है जो यूरोप में नौकरी करना चाहता है किसी रेस्टोरेंट में कुक की या वेटर वगैरह की, और वो आपको काम देता है कि भाई मुझे जितने भी यूरोप के अच्छे रेस्टोरेंट्स हैं उनकी लिस्ट, उनकी रेटिंग्स, उनकी ईमेल आईडीज वगैरह निकाल के दो ताकि मैं अपना रिज्यूमे वगैरह वहां भेज पाऊं। तो आपने यहां सर्च बार में टाइप करना है गुड रेस्टोरेंट्स इन यूरोप या good restaurants in UK, good restaurants in England, good restaurants in Germany वगैरह वगैरह, तो वो आपकी पूरी लिस्ट आ जाएगी। अब सवाल ये आ गया कि ये जो लिस्ट है ये तो निकल गई, लेकिन अब ये इतनी लंबी जो लिस्ट है जिसमें सैकड़ों कंपनीज और बिजनेसेस लिस्टेड हैं, ठीक है, उनमें एक एक कंपनी की वेबसाइट खोलना या mobile app खोलना, वहां से उनकी पूरी डिटेल्स निकालना, फिर एक जगह एक्सेल शीट में डालना, ये तो बहुत मुश्किल काम है, ठीक है। अब वही काम ये जादुई Extension Tool या औजार करके देता है जो मैं अब आपको दिखाने जा रहा हूं प्रैक्टिकली। अब इन सभी कंपनीज में से डेटा ऑटोमेटिकली एक औजार या टूल के जरिए निकलकर कैसे एक जगह कंपाइल हो जाता है एक एक्सेल शीट में, वो जादू अब मैं आपको करके दिखाता हूं। आपके स्क्रीन में सबसे नीचे जहां तीन डॉट्स लगे हैं, यहां क्लिक कर देंगे तो ये विंडो खुल जाएगी। इसमें थोड़ा सा नीचे आएंगे जहां लिखा हुआ है एक्सटेंशन, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए एक विंडो खुल गई, यहां लिखा हुआ है इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर, यहां क्लिक कर देंगे। अब गूगल मैप के ऊपर जो पहला पेज आपको दिखा था लेफ्ट में एक बहुत लंबा सा, उसमें जितनी भी वेबसाइट्स हैं या जितनी भी डिटेल्स लिखी हुई हैं, ये extension tool data scraper automatically उन सभी डिटेल्स को स्क्रैप कर रहा है, यानी निकाल रहा है और एक जगह कंपाइल कर रहा है और एक एक्सेल शीट में डाल रहा है। जादू है, देखिए आपके सामने आ गया। मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ वहां क्लिक किया और ऑटोमेटिकली ये लिस्ट आपके सामने आ गई, आप देख सकते हैं दोस्तों। अब मैं आपको ये थोड़ा नजदीक ले जाकर दिखाता हूं। अब मैं इसको जूम कर देता हूं, देखिए ये आ गई लिस्ट। अब आप देखेंगे दोस्तों इस लिस्ट में 20 कंपनियों के नाम आ गए यहां पर, ठीक है। अब थोड़ा सा राइट में जाएंगे तो आप देखेंगे दोस्तों यहां पर उनकी लोकेशन आ गई, आप देख सकते हैं अलग अलग लोकेशन है पूरे यूरोप में। उसके आगे आप देखेंगे दोस्तों इन सबके मोबाइल नंबर्स आ चुके हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में इन सभी कंपनीज की वेबसाइट के एड्रेस आ चुके हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि इन सभी कंपनीज की रेटिंग्स हैं यहाँ पर 4.85, 3.7 वगैरह। उसके बाद एक और लाइन है यहाँ पर इन कंपनीज के बारे में जिन्होंने इनसे डील किया उनके रिव्यूज हैं, नंबर ऑफ रिव्यूज यहाँ लिखे हुए हैं। और उसके बाद आगे देखेंगे तो यहाँ पर इन सभी कंपनीज के अलग अलग ऑफिस आवर्स भी लिखे हुए हैं। तो दोस्तों गूगल मैप के ऊपर जो पहला पेज खुला जिसमें 20 कंपनियों की लिस्ट थी वो आ चुकी है। अब इसके बाद इसके नीचे दूसरा, तीसरा, चौथा पेज भी हम लेकर आएंगे हर पेज पे 20-20 कंपनीज की लिस्ट होगी, क्योंकि जो हमने डेटा आगे बेचना है वो हमें ज्यादा तादाद में चाहिए। सिर्फ 20 कंपनीज की लिस्ट देने से हमें ज्यादा अच्छे पैसे नहीं मिलेंगे। अब वो कैसे ऐड होगा मैं आपको करके दिखाता हूं। अब दोबारा से मैं शुरू में आ जाऊंगा, ऊपर जाऊंगा, सबसे ऊपर जहां लिखा है लोकेट नेक्स्ट बटन, यहां क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप सबसे नीचे गौर से देखिएगा, यहां पर एक जहां ये एरो आपको दिख रहा है, यहां क्लिक करने से मैं इसी कैटेगरी में गूगल मैप के ऊपर अगला पेज खोल पाऊंगा, जिसमें भी इसी कैटेगरी की 20 कंपनीज की लिस्ट मिलेगी। ठीक है, मैं आपको खोल के दिखा देता हूं। तो अब हम दूसरे पेज पर पहुंच गए। अब हम इस लिस्ट को भी स्क्रैप करेंगे, यानी यहां से भी डेटा निकालेंगे। जहां ये आपको एरो का बटन दिख रहा है, यहां क्लिक करना है। जहां ये आपको इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर दिख रहा है, इसके नीचे जो एक लाइन दिख रही है, यहां क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए एक विंडो खुल गई जहां लिखा है स्टार्ट क्रॉलिंग, यहां क्लिक कर देंगे। तो यहां क्लिक करते ही दोस्तों आप देखेंगे इसके नीचे, मैं नीचे ले जाकर दिखा देता हूं कि 20 और कंपनीज की वही डिटेल्स यहां पर ऐड हो चुकी हैं इस लिस्ट के अंदर, उसी तरह से जैसे पहले की 20 कंपनीज की थी। मैं आपको थोड़ा सा ये एनलार्ज करके दिखा देता हूं। अब आप देख सकते हैं दोस्तों ये और भी कंपनीज की डिटेल्स यहां पर ऐड हो चुकी है। अब मैं इसके नीचे ही एक और पेज यहां पर ऐड करके आपको दिखा देता हूं गूगल मैप्स से। दोबारा जहां ये आपको एरो दिख रहा है इस बटन पर क्लिक करेंगे। अब देखिए जो हमने गूगल मैप्स के सर्च बार में टाइप किया था वो यहां हमें टाइप हुआ हुआ पहले से दिख रहा है। दोबारा से यहां क्लिक कर देंगे और उसके बाद ये जो नेक्स्ट का बटन है यहां पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए नेक्स्ट पेज खुल गया, ठीक है, उसी कैटेगरी का। और उसके बाद जहां ये दोबारा से आपको एरो का बटन दिख रहा है, मैं दोबारा क्लिक कर दूंगा। अब देखिए इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर पर मैं क्लिक कर दूंगा। अब दोबारा से जहां लिखा है स्टार्ट क्रॉलिंग, यहां क्लिक कर दूंगा। अब आप देखेंगे दोस्तों आपकी आंखों के सामने यहां पर एक और लिस्ट ऐड हो चुकी है, आपके सामने आपने देखा, ठीक है। आप गौर से देखिए, मैं आपको एनलार्ज करके दिखा देता हूं। ये एक और लिस्ट आ गई। ये अब यहाँ पर करीब करीब 60 से ज्यादा कंपनीज आ चुकी हैं और मुश्किल से 3 मिनट का समय लगा है, ठीक है। अब ये जितना भी डेटा अभी तक हमने निकाल लिया गूगल मैप से Data Scraping करके एक औजार या टूल के जरिए जो 100% फ्री था लेकिन बहुत ज्यादा आसान था, अब इस कंपनीज के सारे डेटा को हम एक एक्सेल शीट में डाल लेंगे। आप चिंता मत कीजिएगा, आपको एक्सेल शीट की नॉलेज नहीं है, मुझे पता है दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूं, बहुत ही आसान है। सबसे ऊपर देखेंगे दोस्तों, हम जो भी डेटा यहां पर निकाल रहे हैं ये हम तीन अलग-अलग फॉर्मेट्स में डाउनलोड कर सकते हैं, CSV, XLSX और कॉपी ऑल, ये भी कर सकते हैं। जो बीच वाला है XLSX, यहां क्लिक करेंगे। अब ये विंडो खुल गई, जहां यस लिखा है यहां क्लिक कर देंगे और देखिए एक विंडो खुल गई, यहां पर अलाउ पर क्लिक कर देंगे। देखिए नीचे लिखा हुआ है डाउनलोड स्टार्ट और अब दिखा रहा है डाउनलोड कंप्लीट। अब ये हमारे मोबाइल फोन के फाइल्स सेक्शन में डाउनलोड हो चुकी है, ठीक है। वो कहां पर होती है मैं आपको दिखा देता हूं। अब हम अपने मोबाइल फोन के फाइल सेक्शन में चलते हैं। ये रहा मेरे मोबाइल फोन का फाइल सेक्शन, डाउनलोड्स पर क्लिक करूंगा। सबसे ऊपर देखिए ये जो फाइल है मैं यहां क्लिक कर देता हूं। अब यहां पर देखिए एक्सेल आपको दिखेगा। 99% मोबाइल फोन में एक्सेल होता ही है, 1% सपोज आपके मोबाइल फोन में नहीं है तो उसका डाउनलोड लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां से जाकर इसको अपने मोबाइल फोन में डाउनलोड कर लीजिए।
अब मैं एक्सेल पर क्लिक कर दूंगा। अब ये इस mobile phone के एक्सेल शीट फॉर्मेट में सारा डेटा आ चुका है, लेकिन आप इसको देखेंगे ये प्रॉपरली अरेंज्ड नहीं है, अजीब सा लग रहा है। अब हम इसको अरेंज करेंगे प्रॉपरली। वो कैसे करना है आप देखिए। जो सबसे पहला सेक्शन है जहां ए लिखा है, इसमें कंपनीज के पूरे नाम है, ठीक है। इसको थोड़ा बड़ा करेंगे ताकि सभी कंपनीज के नाम प्रॉपरली दिखें। पहले ए पर क्लिक कर देंगे। अब यहां पर ये जो आपको दो पैरेलल लाइंस दिख रही हैं, इस पर फिंगर रखेंगे और इसको राइट की तरफ ड्रैग करेंगे तो देखिए ये विंडो बड़ी हो गई। देखिए ये सेक्शन बड़ा हो गया। इसको तब तक आप बड़ा करते चले जाइए जब तक आपको ये ना लगे कि सारी कंपनियां प्रॉपरली दिख रही हैं। अब दिखनी शुरू हो गई, यहां मैंने छोड़ दिया, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूं, देखिए ये जो सेक्शन था कंपनीज के नाम वाला, ये प्रॉपर दिख रहा है। ओके, अब हम इस एक्सेल शीट में सबसे ऊपर जहां लिखा है सेक्शन रिजल्ट टाइटल, इसकी जगह लिख देंगे कंपनीज नेम। इसको पहले डिलीट कर देंगे और फिर टाइप कर देंगे कंपनीज नेम। आप कुछ भी लिख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ये जो ग्रीन में राइट क्लिक का बटन है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब ये जो कंपनीज नेम लिखा हुआ है, इसको हम थोड़ा सा बोल्ड कर देंगे। सबसे नीचे जाएंगे, ये बटन है, यहाँ क्लिक करेंगे, बोल्ड पर क्लिक कर देंगे। देखिए बोल्ड हो गया। हम चाहे तो इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट कलर रेड हो गया, तो ये अलग से आइडेंटिफाई हो रहा है। इसके अलावा हम यहाँ पर क्लिक करके और कलर्स भी यहाँ पर डाल सकते हैं ताकि ये सुंदर लगे, क्योंकि क्लाइंट को देना है, उससे पैसे लेने तो अच्छा लगना चाहिए, प्रोफेशनल लगना चाहिए। हम चाहे तो ये जो पूरा सेक्शन है छोटा सा, जहां कंपनीज नेम लिखा है, इसका बैकग्राउंड कलर भी बदल सकते हैं। देखिए जहां फिल कलर लिखा है, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा, देखिए येलो हो गया। हम कोई भी कलर चूज कर सकते हैं यहाँ से। देखिए कितने सारे कलर्स हैं। अब वापस आ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर ये जो बटन था, यहाँ पर मैं दोबारा क्लिक करूंगा तो वापस आ जाएंगे, ठीक है। तो यानी ये वाला एक्सेल शीट का पहला सेक्शन हमने अच्छी तरह से बना भी लिया और इसको अच्छी तरह से नाम भी दे दिया और कलर भी कर दिया। अब हम अगले सेक्शन पर चलते हैं। अब देखिए ये जो बी सेक्शन है, यहाँ पर हर कंपनी की रेटिंग है। इस सेक्शन को भी पहले हम बड़ा करेंगे, यहाँ क्लिक कर देंगे और उसी तरह से इसको यहाँ पे राइट की तरफ ड्रैग करेंगे। देखिए ये बड़ा हो रहा है, ये देखिए इतना बड़ा हो गया। अब इसका भी हम नाम चेंज कर देंगे। अब मैं पहले इसको डिलीट कर दूंगा, इसका नाम रख दूंगा कंपनीज रेटिंग, और उसके बाद मैं ये जो ग्रीन राइट क्लिक का बटन है यहाँ क्लिक कर दूंगा तो देखिए यहाँ पे सेलेक्ट हो गया। इसको भी मैं यहाँ से बोल्ड कर दूंगा और इसका फॉन्ट कलर बदल दूंगा, ठीक है, और पीछे से बैकग्राउंड भी चेंज कर दूंगा, ठीक है। तो ये भी हो गया। अब यहां से मैं वापस आ जाऊंगा। अब तीसरा सेक्शन है सी, यहां क्लिक कर दूंगा, इसको भी मैं थोड़ा सा बड़ा कर दूंगा और उसके बाद इसका भी नाम चेंज कर देंगे। बस यहां पर आके एक बार क्लिक कर देंगे, उसके बाद इसको डिलीट कर देंगे। ये बेसिकली रिव्यूज हैं कंपनीज के बारे में, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ रिव्यूज, उसको भी इसी तरह से सेव कर लेंगे और उसी तरह से इसका फॉन्ट कलर वगैरह सब चेंज कर लेंगे और बोल्ड भी कर देंगे और उसके बाद यहाँ से क्लिक करके वापस चले जाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों वो वो इंफॉर्मेशन, वो वो डिटेल्स जो क्लाइंट ने मांगी है स्पेसिफिकली इस एक्सेल शीट में हमें रखनी है और जो नहीं मांगी है वो हटा देनी है, ठीक है। तो मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूं जो डी सेक्शन में इंफॉर्मेशन दी गई है, लेट से ये क्लाइंट को नहीं चाहिए तो आप ये हिस्सा हटाएंगे कैसे एक्सेल में से, वो मैं आपको सिखाता हूं। डी पर क्लिक कर देंगे। देखिए आप देखेंगे यहाँ पर एक बार है, गौर से देखिएगा, इसमें बहुत कुछ लिखा है, डिलीट, इंसर्ट, फिल, क्लियर। यहाँ जहां डिलीट लिखा है मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा तो वो हट गया दोस्तों। और जो अगला सेक्शन है डी, इसके अंदर अब लोकेशंस दिख रही हैं इन सब कंपनीज की, ठीक है। इसको भी हम उसी तरह से बड़ा कर देंगे। ये देखिए बड़ा हो गया और थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। अब हम इसका भी नाम बदल देते हैं, डाल देते हैं लोकेशन, ठीक है, और उसी तरह से यहाँ पर राइट क्लिक कर देंगे, ये देखिए सेव हो गया। और उसके बाद हम इसको बोल्ड कर देंगे, फॉन्ट कलर बदल देंगे और कलर फिल कर देंगे। एक ही सीक्वेंस रखेंगे सभी सेक्शंस में। तो देखिए ये भी हो गया। अब हम यहाँ से क्लिक करके वापस चले जाएंगे। अब हम अगले सेक्शन पर आ जाते हैं। देखिए अब जो ई सेक्शन है इसमें इन कंपनीज की वर्किंग आवर्स लिखे हैं, यानी कितने बजे से कितने बजे तक खुलते हैं। तो इसको भी हम यहाँ से क्लिक करके थोड़ा सा बड़ा कर देंगे, आपने देख लिया, ठीक है। और इसी तरह से मैं इसकी भी इंफॉर्मेशन बदल देता हूं जल्दी से। उसके बाद अगला सेक्शन है इन कंपनीज के फोन नंबर्स, ठीक है, ये आवश्यक है। मैं यहाँ क्लिक करूंगा और इसको भी सेव कर लूंगा। देखिए इस तरह से मैंने बड़ा कर दिया, ठीक है। और उसके बाद जहां पर लिखा है सेक्शन रिजल्ट्स इन्फो टू, मैं यहाँ अपनी फिंगर रखूंगा और इसको एडिट कर दूंगा। ये भी हो गया। अब हम नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं। नेक्स्ट सेक्शन में इन कंपनीज की वेबसाइट एड्रेस है, ठीक है। अब मैं इसको भी बड़ा कर दूंगा, ये भी जरूरी है, ये भी रखना होगा क्योंकि क्लाइंट को ये इन्फॉर्मेशन जरूर चाहिए होगी। देखिए मैं बड़ा कर रहा हूं इसको। उसके बाद इस सेक्शन का नाम भी मैं एडिट कर दूंगा, वेबसाइट एड्रेस, ठीक है, ये भी हो गया। अब हम नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं। अब ये जो एच वाला सेक्शन है ये हमें हटा देना है क्योंकि यहाँ पर शायद वेबसाइट एड्रेस डुप्लीकेट हो रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा और जहां डिलीट का बटन है क्लिक कर दिया, ये हट गया। और ये जो तीसरा सेक्शन है इसमें सिर्फ वेबसाइट लिखा हुआ है, ये भी बेकार है, इसको भी हम डिलीट कर देंगे। अब हम अपने इस एक्सेल शीट को दोस्तों देखते हैं कि ये कितना सुंदर इंफॉर्मेशन लग रही है, प्रोफेशनल लग रहा है, आपके mobile phone से ही किया गया है, लेकिन जब हम ये अब क्लाइंट को भेजेंगे तो ज्यादा सुंदर लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने इस Data Scraping टूल का इस्तेमाल करना है, गूगल मैप से डेटा स्क्रैप कर लेना है और उसके बाद इस तरह से एक्सेल शीट में सेव कर लेना है और उसके बाद एक्सेल शीट में इसको एडिट कर लेना है। बहुत ही आसान है दोस्तों, अगर आप नौवीं पास भी हैं तो आप ये काम करना सीख चुके हैं, ये इतना आसान है, ठीक है। अब हम इसको यहां से सेव करेंगे। सबसे ऊपर सेव का बटन है, यहां क्लिक कर देंगे, दिस डिवाइस पर क्लिक कर देंगे, सबसे ऊपर जहां डॉक्यूमेंट्स लिखा है यहां क्लिक कर देंगे। अब ये जो एक्सेल शीट है ये नीचे देखेंगे एक आपको विंडो दिख रही है, यहां पर हम इसका एक नाम डाल देंगे, उस नाम से हम इसको सेव करेंगे। इसका नाम हमने रख दिया आईटी कंपनीज इन यूरोप, ठीक है, यही हमारे काम का नाम था जो हमें क्लाइंट ने दिया था, ठीक है। उसके बाद सेव पर क्लिक कर देंगे तो ये सेव हो गया दोस्तों। अब mobile phone में कहां सेव होता है मैं आपको दिखा देता हूं। अब मैं दोबारा से mobile phone के फाइल सेक्शन में जाऊंगा। हमने ये फाइल डॉक्यूमेंट सेक्शन में सेव की थी दोस्तों, तो ये देखिए जहां लिखा है डॉक्यूमेंट्स एंड अदर्स, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए सबसे ऊपर जो फाइल है यही वो फाइल है जो हमने सेव की है, मैं आपको खोल के दिखा देता हूं। अब देखिए फिर से एक्सेल पर क्लिक कर दूंगा तो देखिए दोस्तों ये खुल गई, ठीक है। तो ये जो फाइल है ये अब आप क्लाइंट को ईमेल कर सकते हैं इस तरह से। ईमेल आईडी तो उसने दिया ही होगा क्योंकि काम तो उसने सारा आपको ईमेल आईडी से ही भेजना है। तो इस तरह से बहुत सुंदर तरीके से एक्सेल में आपने सारा डेटा स्क्रैप करके सेव कर लिया, सुंदर बना दिया और उसके बाद क्लाइंट को दे दिया। हो सकता है वो आपसे बार बार काम कराए। तो दोस्तों आपने देख लिया Data Scraping या कस्टमर्स का डेटा निकालना mobile phone से बहुत आसान है, मैंने आपको सिखा दिया है। अब मैं आपको दोबारा से अपने लैपटॉप पर लेकर चलूंगा और आपको यह दिखाऊंगा कि क्लाइंट को डेटाबेस बेचकर जो आप पैसा कमाएंगे US Dollars में, वो भारत में आपके सेविंग बैंक अकाउंट में आखिर पहुंचेगा कैसे। तो चलिए मैं आपको वापस लैपटॉप पर लेकर चलता हूं और दिखाता हूं।
तो दोस्तों मैं आपको दोबारा से अपने लैपटॉप पर लेकर आ चुका हूं। याद होगा हम यहीं से अपने mobile phone पर गए थे google maps के ऊपर Data Scraping कैसे करते हैं सीखने। मैंने आपको सिखा दिया दोस्तों, ठीक है, वो आप सीख चुके, आपको आज से पहले नहीं आता था, लेकिन आज की डेट में आप धड़ल्ले से छाती ठोक कर किसी को भी कह सकते हैं मुझे Data Scraping आती है। दुनिया के किसी भी हिस्से से, चाहे वो भारत का हो या दुनिया का कोई भी हिस्सा हो, किसी भी क्लाइंट को किसी भी तरह की कंपनीज का पूरा डेटा निकाल कर एक्सेल शीट में डालकर सुंदर बनाकर आप क्लाइंट को दे सकते हैं। यह कॉन्फिडेंस आप में आ चुका। तो आपने क्लाइंट से काम पकड़ लिया, काम करके दे दिया। आप जो भी काम fiverr freelancing site से पकड़ेंगे, क्लाइंट पैसा fiverr freelancing site में भेजेगा और fiverr freelancing site वो पैसा फिर आपके भारत के सेविंग बैंक अकाउंट में भेजती है। यह तरीका है, ठीक है। तो वो कैसे आएगा अब देखिए, सबसे ऊपर देखिए जहां अर्निंग्स का बटन है, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए पेज खुल गया, यहां दिख रहा है विड्रॉ, उसके सामने लिखा है पेपाल अकाउंट। पेपाल वो इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे है जिसके जरिए fiverr freelancing site से पैसा आपके भारत के किसी भी सरकारी या प्राइवेट बैंक में पहुंच जाता है दोस्तों, ठीक है। बेसिकली पेपाल एक इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे है, इसकी एक mobile app है, दो मिनट में आपके mobile phone में डाउनलोड हो जाती है। आपने अपना एक जीमेल आईडी बनाकर अपने भारत के जो सेविंग बैंक का अकाउंट है उसको उसके साथ अटैच कर देना होता है और उसके बाद आपकी पेपाल की जो जीमेल आईडी बनती है वो आपने यहां पर अटैच कर देनी होती है। और fiverr freelancing site से आप जो भी कमाई करते हैं वो पेपाल की उस जीमेल आईडी के जरिए भारत में आपके सेविंग बैंक अकाउंट में तुरंत पहुंच जाता है, हंड्रेड परसेंट सुरक्षित। अभी आपको पेपाल का अकाउंट बनाने की इतनी आवश्यकता नहीं है। अभी फिलहाल आप fiverr freelancing site पर अपना विज्ञापन बनाकर डालिए, काम पकड़िए, काम पूरा करके दे दीजिए। जब वो पैसा आपके यहाँ दिखे fiverr freelancing site पर तो आप ये पेपाल का अकाउंट बना लीजिएगा। अगर आप अभी बनाना चाहते हैं तो बना लीजिए। मैंने दो मिनट में अपना बनाया था, उसका वीडियो शूट कर कर भी यूट्यूब पर डाल रखा है। मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, आप जाकर देख लीजिए। दो मिनट में हंड्रेड परसेंट फ्री में बना लीजिए। तो देख लिया दोस्तों, हमेशा की तरह मैंने इस वीडियो में भी आपको कमाई का एक नया तरीका दिखाया है और सिखाया है। हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिकल है। कितने सारे भारत के ही लोग यही काम कर कर कमाई कर रहे हैं, तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं। और खास तौर पे मैंने एक तरीका निकालकर आपको दिया है, एक सोल्यूशन दिया है जिसमें आपको लैपटॉप की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ अपने mobile phone से ही, चाहे वो नया हो या पुराना, आप ये काम कर पाएंगे। तो क्यों ना आप ट्राई करें अपने खाली समय में। इसके अलावा अगर आप एक फुल टाइम जॉब ढूंढ रहे हैं, अभी तक मिली नहीं है, तो मैंने काफी वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल रखे हैं जिनमें फुल टाइम जॉब पाने की भी ट्रिक्स मैंने बताई हैं। उन वीडियोस की मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है और उसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप उसको क्लिक करके आठ दस वीडियो में देख लीजिए, उनमें बड़ी यूनिक ट्रिक्स हैं, उनको फॉलो करके आपकी अच्छी मन मुताबिक फुल टाइम जॉब भी लग सकती है। तो ये थी video friends, thank you very much.